लगन का मालिक अगर छटे आठमे में बैट गया है तो आपके लाइप में बहुत ज़्यादा संगर्स होगा जातक की आयू बहुत ही कम होती है और आयू से संबंधित यानि सारिक संबंधी प्रॉब्लिम्स बहुत ज़्यादा होने की संभाबना बताया जाता है इस सिरीज में पढ़ रहे हैं आयू के बारे में देखे अगर किसी भी जातक का लगन हम तीन चार्ट के बारे में बात कर रहे हैं इसको तीक सुरूप से आपको समझना है और जब भी आपके पास में कोई भी कुनली आती है या आपका अपना लगन चार्ट है तो आप जरूर इसमें देखिये बच्चे की लगन चार्ट के बारे में हम बात कर रहे हैं जैसे अगर किसी भी जातक के लगन यानि कि लगन से नवम भाव में सूर्ज बैठा हो यानि कि नवम भाव यह हो गया इस घर में अगर सूर्ज बैठा हुआ है अब देखे गिनेंगे लगन से एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, नाइन घर में अगर सूर्ज बैठा है और सब्तम में सनी बैठा हो, देखिए सब्तम में सनी अगर बैड इस्तिती में किसी भी जातक का बैठता है तो बहुत जादा प्रॉब्लम देता है, बेवाहिक समस्या को लेकर, और दू यह आदमी का चार्ट देखा, यह आदमी का कंसलिकार फीदी रहे हैं, जब भी किसी भी जातक का आप चार्ट देखें, अगर साथी हो चुका है तो दोनों देखना परेगा, तभी एक आदमी की पूर्ण कंसल्टेंसी मानी जायेगी, अब इसमें हम बात करेंगे अगर किस की आयू जो होती है वो तीन महिना होती है ये तो हम बच्चे के बारें बताएं अगर ये कंडिशन है अगर आपके चार्ट में और लगन का मालिक अगर छटे आत्मे में बैठ गया है तो आपके लाइप में बहुत ज्यादा संगर्स होगा खास करके सरीर से लेटेट ये भी ह हमको देखना समझना बहुत ही इंपोर्टेंट होता है किसी बिजातक को दूसरी चीज़ की बात कर रहे हैं यहाँ पर कोई भी लगन की कुनली हो सकती है कोई दिक्कत नहीं है बस चंद्रमा अगर इस चारो घर में बैठा हुआ है और इस पर सनी की दृष्टी अगर पर ग हुआ है तो अब जरूर इसका उपाई करवा लीजिए नहीं तो लाइफ भर आपको संघर्ज करना पड़ेगा लास्ट में जब किसी जातक के पास में जाएंगे कुनली दिखाने के लिए तो पता चलेगा कि यह छोटा सा उपाई अगर कर लिये होते तो पूरा लाइफ हम हार सकते हैं इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है तीसरी कंडिशन है जो आयू के बारे में बात कर रहे हैं अगर किसी भी जातक का चंद्रमा अगर लगन में बैठा हो पाप गरहों से युक्त हो या पाप गरहों के पाप नमबर के गरह में बैठा हुआ है जो मतलब की जो चं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा वो भी देख लिजीगा अगर बाइस चैनल पर वीडियो इस पड़ा हुआ है अब चंद्रमा अगर लगन में पैठा हो और अस्टम घर में कोई असुब गरा बैठा हो तो अगर ही ना हो उचका और निचका ना हो कोई जादा होने की संभाबना बताया जाता है इस इस्थिति में हमें इसका उपाई करवाना बहुत ही जरूरी है अब देखिए यहाँ पे हम उपाई की सर्चा इसलिए नहीं कर रहे हैं कि यह सब क्रिटिकल सिच्वेशन में आप मतलब कि जब क्रिटिकल सिच्वेशन है जब आएगा तो बहुत कुछ देखना पड़ेगा आपको जैसे कि हम चंद्रमा की उपाई कर लें लेंगे इस प्रकास से नहीं उपाईगा अगर सुपोज कि यह सुक्र है सुक्र की दसा महा दसा ही आती है 20-20 साल का तो हम उसमें दसा या अंतर दसा देखकर हम किसी भी जातक क उपाई बता सकते हैं लेकिन अगर इसके बारे में आप टोटली अगर सीखना जाते हैं अगर सीख तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए अदरवाइस नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है एप का एप डाउनलोड लोड कर लीजिए घरसंसार एप और वहाँ प सवाल है तो नीचे कमेंट में लिख दीजिए और आपको सायरिक संबंदी कोई भी प्रॉब्लेम्स है तो आप नीचे कमेंट में आप अपना डेट ऑफ बर्थ टाइमिंग प्लेस जरूर लिख दीजिएगा धन्यवाद